ये जो आप क्लाइंबर देख रहे हैं, ये पान का प्लांट है, यानी लता है पान का। और कैन यू इमेजिन, मैं आपको दिखाऊँगी ये एक कितना बड़ा है। ये एक पेड़ से, चूँकि बहुत बड़ा ट्री है, उससे ये लटक रहा है। एंड कैन यू सी कितना लंबा ये है क्लाइंबर। जब मैं फर्स्ट टाइम देखा आई वाज सो हैप्पी। और इतना, आई I mean mean, इतना हेल्दी पौधे हैं पान का। सो, मैंने काफ़ी ट्राई किया पान को उगाने का, कटिंग से डायरेक्ट सॉइल में डाला, बहुत बार ट्राई किया, लेकिन इस बार अगेन मैं ट्राई करती हूँ, थोड़ा सा इस, इसका कटिंग लेके जाती हूँ और ट्राई करूँगी। और इस बार मैं सोच रही हूँ कि वाटर वेस्ट करूँगी इसका, इसका प्रोपोगेशन, क्योंकि डायरेक्ट जब भी मैं स्टेम डाल रही हूँ तो सूख जाता है और वो प्लांट सरवाइव नहीं कर पा रहा है। तो इस बार हम देखते हैं और इसका रिजल्ट मैं आपको बताऊंगी। सो, ये मैंने प्लांट थोड़ा सा इसका कटिंग ले लिया। और जब भी आप प्लांट का ये इसका ले तो नोट के साथ ले, नोट के पास, नोट का को रहना काफ़ी ज़रूरी है। नाउ आई कट, इसको मैं काटूंगी और नोट इसका होना ज़रूरी है। Can you see the node? और सारे पत्ते भी हम निकाल देंगे, ज़्यादा पत्तों की ज़रूरत नहीं है। और इन सब को इकट्ठा करके और पानी में हम डाल देंगे, क्योंकि डायरेक्ट सॉइल में डालने से ये ड्राई हो जाता है। और मैंने काफ़ी बार ट्राई किया बट हुआ नहीं। स्पेशली समर में तो डायरेक्ट सॉइल में डाले ही नहीं। और जैसा कि आप देख सकते हैं, एक महीने के बाद इसमें पूरा रूट्स आ गए हैं। Can you see the roots? आप रूट्स देख सकते हैं, काफ़ी सारा आ गया है। एक महीने में ही इतने सारे आ गए हैं। एक आध जो स्टेम थे वो आ, उसमें रूट्स नहीं आए तो उसको मैंने हटा दिया है। नाउ कैन यू सी, इसको मैंने ज़मीन में लगा दिया था और दो महीने का ये रिजल्ट है। इट्स अ फुल ऑफ पान। ये मघी पान है जो कि बहुत सुगंधित, बहुत अच्छा लगता है। सो नेक्स्ट टाइम आप, आप भी वाटर वेज प्रोपोगेट करें और इसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आता है।